नमस्कार, आप देख रहे हैं Janbhawna Times. मैं हूं आपके साथ शालिनी श्रीवास्तव। हमास और इजराइल के बीच जंग जारी है। इस युद्ध को लेकर दुनिया बटी हुई नजर आ रही है। कोई हमास के साथ खड़ा है तो कोई इजराइल का समर्थन कर रहा है। अमेरिका ने जहां इजराइल का साथ देने वाला वादा किया, रूस ने इजराइल से अपनी चिंताएं जताई, तो वहीं ईरान ने गाजा पट्टी पर हमले और कब्जे के मुद्दे पर इजराइल को चेतावनी दे डाली। वहीं अब एक और मुस्लिम देश का बड़ा बयान जो है वो सामने आया है। इस मुस्लिम देश ने आतंकी संगठन हमास के साथ अपने रिश्तों की खुलकर वकालत कर दी है। साथ ही हमास का समर्थन करते हुए कहा कि हम हमास के साथ थे और साथ रहेंगे। दरअसल मुस्लिम देश मलेशिया के प्रधानमंत्री अनवर इब्राहिम ने हमास के साथ अपने रिश्तों की खुलकर वकालत की है। उन्होंने कहा कि हमास को गाजा के लोगों ने चुना है और मलेशिया हमास के साथ अपने संबंधों को कायम रखेगा। मलेशियाई प्रधानमंत्री ने कहा कि वो पश्चिमी देशों के दबाव में आकर हमास की निंदा नहीं करेंगे। अनवर इब्राहिम ने सोमवार को मलेशिया की संसद में कहा कि बैठकों में पश्चिम के अधिकारी बार बार मलेशिया से हमास के हमले की निंदा करने के लिए कह रहे हैं, लेकिन उनकी सरकार पश्चिम के रवैये से सहमत नहीं है। इजराइल पर हमले को लेकर जहां इस्लामिक देश भी हमास के साथ खड़े होने से बच रहे हैं, तो वहीं मलेशिया खुलकर हमास के साथ खड़ा है। मलेशियाई पीएम अनवर ने कहा कि मैंने पश्चिमी देशों से कहा है कि हमास के साथ हमारा रिश्ता हमारी नीति रही है और ये रिश्ता आगे भी कायम रहेगा। इस तरह हम पश्चिमी देशों के दबाव वाले रवैये से सहमत नहीं हैं, क्योंकि हमास गाजा में जनता की तरफ से चुन कर आया है और गाजा के लोगों ने उन्हें नेतृत्व करने के लिए चुना है। बता दें कि 7 अक्टूबर को हमास ने 3 ओर से इजराइल पर जोरदार हमला किया था। बता दें हमास के कमांडो तार फेंसिंग तोड़कर इजराइल में प्रवेश कर गए थे और मौत का तांडव मचा दिया था। वहीं कई लोगों को अपने साथ बंधक बनाकर भी ले गए थे। इस बीच दोनों तरफ से इस जंग में अब तक 4000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। हजारों की संख्या में लोग घायल और लापता भी हैं। तो ऐसे और बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Janbhawna Times. नमस्कार।